तो लेकर आये हैं एक ऐसा स्टॉक जिसमें राकेश जुन जुन वाला जी ने डाव लगाया है राकेश जुन जुन वाला जी के पॉर्टफोलियों पर रिटेल निवेसकों की एक पहनी निज़ रहती है क्योंकि इससे उन्हें वैल्यू स्टॉक चुनने में मदद मिल जाती है सेर बजार के निवेसकों के लिए कि कौन सा स्टॉक के हम बात करने वाले हैं इस स्टॉक पर राकेश जुन जुन वाला जीने एक अच्छे टार्गेट के लिए दाव लगाया है Fortis Healthcare Limited के सेर में एक फ्रेस रेली आ सकती है इस समय ये स्टॉक 283.10 पैसे के आसपास के लेवल पर ट्रेड करते हैं नजारा रहा है और आने वाले ट्रेडिंग सेसंस में इस सेर में उतार चड़ाव देखने के लिए मिल सकता है Fortis Healthcare Limited स्वास्त देखभाल की सुवीधा स्विर्ष्थ की कंपनी है कंपनी का मार्किट कैप वैल्यू 21,387 करोड है कंपनी के एक सेर की कीम्यत BSC बजार में आज 283.30 पैसा है और NSC बजार में आज 283.10 पैसा है कंपनी की स्थापना 1996 में की गई थी और रुपाओ जी अगर इसके तुम प्रैस परफोमेंस की बात करोगे तो एक साल में यह श्टॉक डबल हो गया एक सो दो परसंट के रिटन एक साल में दिया है इसमें पर्मोटर्स अगर इसके देखो पर्मोटर्स यानि कंपनी के मालिक तो 31.17 परसंट का स्टेक है यहीं FIIS की बात करें विदेशी इंवेस्टर्स की तो 29.33 परसंट का माल है और DIIIS की बात करें तो 15.79 परसंट का स्टेक है और पॉब्लिक के पास 23.7 परसंट का माल है और यहीं इसके 13.9 परसंट की कामकाज की बात करो तो 31,52,376 कोंटिटी ट्रेड हुई है जिसमें से 6,64,858 का माल उठाया है 21.09 परसंट की परसंटेज देखने को मिलती है राकेश जुनजुनवाला जी का यह इस्टोक चार्ट पेटन पर पोजिटिव दिखरा है यह इस्टोक 300 से 302 के लेवल पर एक ताजा ब्रेकाउट भी दे सकता है जिसके कारण आने वाले कुछ ही दिनों में यह 20% तक उच्छाल दे सकता है अगर इसका ब्रेकाउट हो गया तो एक महिन्य में 20% तक की उच्छाल इसमें देखने के लिए मिल सकती है 40's Healthcare के शेयर 260 से उपर डिखने के साथ चार्ट पेटर्ण पर दिख रहा है इसमें जल्दी क्लोजिंग बेसिस पर 300 से 302 के उपर ब्रेकाउट नजर आ सकता है इस ब्रेकाउट के बाद राकेश जुन जुन वाला के पोटफोलियो वाला यह इस्टॉक सोट टम में जल्दी 340 के टार्गेट तक जा सकता है इस काउंटर को 260 पर इस्टॉक लोस के साथ एक महिने में 340 के टार्गेट के लिए मोजुदा बजार के मार्केट प्राइज या फिर 260 के आसपार इसको खरीद कर खोल लिया जा सकता है इस स्टॉक में 250 से 260 के लेवल पर एक बहुती जवर्दस सपोर्ट भी बना हुआ है जिसके तूटने की संभावना बहुती काम है इसलिए इस काउंटर में मीडियम या लोंग टरम में एक अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है और जिसके पास ये स्टॉक पहले से ही है वो ब्रेक आउट का इंतजार करो और होल्ड करो 340 के टार्गेट्स के लिए ब्रेक आउट के बाद ही 20 परसंट तक का प्रोफिट तुमको एक अमा करेगा जुलाई से सप्टेंबर 2021 के कोडर में पॉर्टिस हेल्थ केर सेर होल्डिंग प्रेटर के अनुसार राकेश जिंजनवाला जी के पास कमपनी के 3,19,50,000 सेर हैं जो कि कमपनी की कुल जारी पूंची का 4,5% ही है और स्ट टम के नजरिये से भी इस स्टोक में दाफ खेला जा सकता है